Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस के लिए रीडिंग होती है, ये एक short reading है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो देखते हैं कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं और क्या फील कर रहे हैं। सो, काफ़ी लोग अक्सर कमेंट करते हैं इस वीडियो के नीचे कि आप इसको लंबा करें, क्योंकि ये है ही short reading, तो ये लंबी नहीं हो सकती है, उसका नाम ही quick energy update है। सो, ये बहुत सारे आगे हम नहीं लेंगे, अभी हमने अपनी इंटेंशन सेट नहीं की है। ओके, अभी भी बहुत से कार्ड्स निकल रहे हैं। Okay, let's start. Death, Scorpio energy है, the Lovers, Gemini, Three of Swords, Knight of Swords, Judgment, Page of Pentacles, Seven of Pentacles, Five of Swords. Bottom of the deck पर हमारे पास है Seven of Cups, Four of Wands. Okay, I feel के थर्ड पार्टी situation है स्पेसिफिकली आज की रीडिंग में, और आपके पर्सन ने आपको छोड़कर किसी और को चूज़ किया। अब उनको ये रियलाइजेशन हो रही है कि वो वहाँ पर खुश नहीं है और वो उस मैरिज में से, मे बी उस कमिटमेंट में से, उस रिलेशनशिप में से निकलना चाहते हैं, उसमें नहीं रहना चाहते हैं। लीब्रा भी है यहाँ पर। यस, ये इंसान फोर फोर किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये इंसान बहुत परेशान है, बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट है, बहुत ज़्यादा फाइट्स चल रही हैं मे बी थर्ड पार्टी के साथ। थर्ड पार्टी से मूव ऑन करना चाहते हैं इंसान। कार्ड्स आपके सामने हैं, I am not making this up. और ये रिवर्स में है, आपको पता है मैं रिवर्स कार्ड्स नहीं पढ़ती हूँ, बट आजकल I feel like reading reverse cards. So they really feel your loss, उनको फील हो रहा है आपका लॉस, वो इस तकलीफ़ में और नहीं जीना चाहते हैं अपने गलत फैसलों के साथ, and they want to rush in, आपकी तरफ आना चाहते हैं ये इंसान। <clears throat> यही सोच रहे हैं वो इस वक्त और यही फील कर रहे हैं कि उनसे बहुत बड़ी गलती हुई है। आ, ये भी हो सकता है कि किसी वजह से इन्होंने थर्ड पार्टी के साथ कनेक्शन बनाया था, हो सकता है। I I be very honest, जो मुझे फील हो रहा है कि मे बी आपके पर्सन ने इन्वेस्टमेंट की थी, मे बी कोई बिज़नेस मैरिज हो सकती है। ये हो सकता है कि <clears throat> आपके पर्सन को भी, उनका भी कोई फ़ायदा था इसमें, पैसों का हो सकता है, किसी और मुल्क की नेशनैलिटी हो सकती है, कुछ इस तरह का हो सकता है। कोई फ़ायदा अपना देखकर उन्होंने कमिट किया था, बट उन्होंने ये सोचा है कि यहाँ पर उनको वो फ़ायदा अब नहीं चाहिए है, because वो नहीं रह सकते हैं, कंपैटिबिलिटी नहीं है यहाँ पर, वो नहीं रह सकते हैं इस रिलेशनशिप में, इसलिए वो ख़त्म करना चाहते हैं इस मैरिज को। सो आई फील कि आपके पर्सन अब थर्ड पार्टी के साथ नहीं रहना चाहते हैं। उनके लिए आ, बहुत ज़्यादा डे बाय डे चैलेंजिंग हो रहा है ये वाला कनेक्शन, बहुत ज़्यादा उनकी फ़ाइट्स हो रही हैं वहाँ पर, बहुत ज़्यादा अनबन चल रही है, कन्फ्यूजन है, चीज़ें एकदम क्लाउडी हो गई हैं। सो मे बी जो उनका प्लान था, जो उन्होंने सोचा हुआ था, वो चीज़ें नहीं हो रही हैं और अब वो इस कनेक्शन में से निकलना चाहते हैं। ये कनेक्शन सिर्फ और सिर्फ लालच की बेस पे बना था। I will be very honest, ये लालच थर्ड पार्टी को आपके पर्सन से हो सकता है, आपके पर्सन को थर्ड पार्टी से हो सकता है, बट I am hearing के लालच, पैसे, इन्वेस्टमेंट, ये चीज़ इन्वॉल्व थी इस कनेक्शन में, लव नहीं था। बेसिकली मुझे ये फील हो रहा है कि पैसे और फ़ायदा, कोई अपना फ़ायदा इन्वॉल्व था किसी का इसमें, इसलिए ये कनेक्शन अब नाकाम हो रहा है और ये इंसान अब बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं कि वो क्या करें, परेशान है, कन्फ्लिक्ट है और वो निकलना चाह रहे हैं अब इस कनेक्शन में से। सेवन ऑफ कप्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। ओके, ये देखिए, I am not making this up. आप देखिए फिर हमारे पास क्या कार्ड आया, नाइन ऑफ सोर्ड्स। ये इंसान परेशान है, ये देखिए रिवर्स में आया हमारे पास ten of pentacles. They really want to end this marriage, end this relationship in order to be happy, like literally like real में हैप्पी होने के लिए, खुश होने के लिए वो इस इस मैरिज में से निकलना चाहते हैं, बिकॉज ये मैरिज उनकी हैप्पीनेस को ब्लॉक कर रही है। ये कमिटमेंट, ये जो भी थर्ड पार्टी situation है, इसमें से निकलना चाहते हैं आपके पर्सन और वो बहुत ज़्यादा परेशान है इस थर्ड पार्टी की वजह से। सो आई फील कि इंसान बस बहुत ज़्यादा परेशान है और जहाँ तक आपकी बात है, ये इंसान आपके लिए फीलिंग्स रखते हैं अभी भी। सो, ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.